दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल the exam helper में। दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था, जल्द ही आपके लिए जीके जीएस की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी लास्ट फिफ्टीन डेज में। तो फाइनली आपके लिए मैं वीडियो लेकर आ चुका हूं जिसमें हम टॉप टू हंड्रेड जीके के प्रश्न करने वाले हैं, जो कि आपके Ssc Mts के एग्जाम में पचास से भी ज़्यादा बार पूछे गए हैं पिछले कुछ सालों में। तो एग्जाम से पहले इन्हें जरूर देखें। जैसा कि आपका एग्जाम जो स्टार्ट है वो पाँच जुलाई से एग्जाम स्टार्ट है। इसके एडमिट कार्ड भी आना स्टार्ट हो गए हैं, जैसे कि मैंने वीडियो बना रखा है, आपने नहीं देखा है तो जाके देख सकते हैं, ठीक है। एक जोन का एडमिट कार्ड जो है आ चुका है, ठीक है। और इन क्वेश्चन को आपको रट लेना है। इसके अलावा ये तो आपको ठीक है दो सौ प्रश्न, इसके अलावा डेली हम एक मॉक मॉडल पेपर करने वाले हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट जो एक्सपेक्टेड पेपर आपका आ सकता है किस तरीके से आएगा, जिसमें हम प्रीवियस ईयर, एक्सपेक्टेड और करंट अफेयर तीनों क्वेश्चन को हम शामिल करने वाले हैं, ठीक है। चलिए इसको भी आप देख लेना, डेली आपको ये मिलने वाला है। इसके अलावा देखिए, मैं जो लास्ट ईयर आपका Ssc Mts दो हज़ार इक्कीस का एग्जाम हुआ था, ऑल बयालीस शिफ्ट के हिस्ट्री के क्वेश्चन लेके आने वाला हूँ। इसी मतलब टॉपिक वाइज आपको क्वेश्चन मिलेंगे, हिस्ट्री मिलेगा, पॉलिटी मिलेगा, है ना, ज्योग्राफी मिलेगा, इकोनॉमी मिलेगा, जितने भी अलग अलग स्टैटिक जी के हो गया, कला एंड आर्ट्स वाला अलग अलग मैं आपके लिए करके लेके आने वाला हूँ। बयालीस पारियों में जितने भी प्रश्न, इसी तरीके टॉपिक वाइज आपको ये वीडियो मिलने वाला है। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा इनिशिएटिव है, आप इसे जरूर देखिएगा। ये भी वीडियो आपको शाम तक नहीं तो कल ये मिल जाएगा, ठीक है। और ये वाला चीज़ आपको डेली मिलेगा, ये भी चीज़ आपको डेली मिलने वाली है। और इसके अलावा अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम जो चैनल है the exam helper, इसे ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और अगर आप अभी तक आपने मॉक टेस्ट परचेस नहीं किए हैं तो अगर परचेस करना चाहते हैं टेस्ट बुक के, तो ये हमारा कूपन कोड है V one N W four seven, इसे लगाने पर आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। और मॉक टेस्ट लगाना आपके लिए इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि यही आपको बताएंगे एक्चुअल पेपर क्या आएगा, स्पीड क्या रहेगी, एक्यूरेसी क्या है और आपकी गलतियाँ कहाँ हो रही हैं, ठीक है। तो ले सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली आपको क्या करना है दोस्तों, जो भी अपडेट हम डालेंगे तो उसके लिए सिंपली आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और इसको लाइक, शेयर और दोस्तों के साथ जरूर जो है सब्सक्राइब करवाइएगा। चलिए तो अब हम स्टार्ट कर लेते हैं। इसके अलावा बता दूँ दोस्तों, लास्ट फिफ्टीन डेज़ के लिए स्ट्रेटजी बता दी है मैंने, जल्दी जाइए इस वीडियो को देख लीजिए किस किस तरीके से आपको पढ़ना है लास्ट पंद्रह दिनों में। और दोस्तों ये जो मैं जितनी भी जीके की वीडियो वगैरह डालूंगा, जितने भी Ssc Mts से कोई भी रिलेटेड अपडेट होगी, ये प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे चैनल पर Ssc mts havaldar की। तो यहाँ पर कट ऑफ वगैरह बहुत सारी बेस्ट बुक वगैरह क्या हो सकती है, ठीक है, ये सारी मैंने वीडियो डाल रखी है, तो आप जाके देख सकते हैं। इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। इन दोनों वीडियो का भी, इसका भी दे दूंगा, या फिर लास्ट में आपको जो स्क्रीन है वहाँ पर आपको ये वीडियो शो हो जाएंगे, तो वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए अब बिना किसी देरी के हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों, भाविसा सिंह निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो जो भाविसा सिंह है ये किस खेल से संबंधित है? कराटे से संबंधित हो जाएंगी। अगला प्रश्न है, किस देश को कंट्री ऑफ विंड के नाम से जाना जाता है, यानी कि पवनों का देश किसे कहा जाता है? तो डेनमार्क को जो है पवनों का देश कहा जाता है। अगला है, पौधे को जो मिट्टी के द्वारा कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व प्राप्त होता है, यानी कि जो पौधे होते हैं वो मिट्टी से कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व ग्रहण करते हैं, तो वो होता है जिंक। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बार बार पूछा जाता है।
अगला है राम सम रामसर अभिसमय एक अंतर सरकारी संधि है जिसमें डैश के लिए फ्रेमवर्क प्रदान किया गया है। तो दोस्तों रामसर जो अभिसमय है ये आर्द्र भूमि यानी कि जो वेटलैंड्स होते हैं आपके उससे रिलेटेड ये एक संस्था है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में की गई थी, ठीक है। इसके तहत भारत में भी उनचास जो है रामसर स्थल है, ठीक है। तो आपको ये भी याद रखना है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर किसने हमला किया था? तो दोस्तों जो गुजरात का सोमनाथ मंदिर है इस पर महमूद गजनवी ने हमला किया था। कुल सत्रह बार इसने आक्रमण किया था। कब से कब तक किया था? तो एक हज़ार एक से एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी तक किया था। और सोमनाथ पर जो है आक्रमण इसने एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में किया था। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, नवपाषाण स्थल दौजली हैंडिंग कहाँ स्थित है? तो दोस्तों जो नवपाषाण स्थल दौजली हैंडिंग है ये आसाम में स्थित हो जाएगा। दोस्तों ये जो प्रश्न है ये बार बार एस एस सी में रिपीटेड प्रश्न है, बहुत ही मेहनत से आपके लिए ढूंढ के लाया हूँ। अगला है सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक जी का मान सबसे पहले प्रायोगिक रूप से निर्धारित करने वाला व्यक्ति कौन था? तो ये थे हेनरी कैवेंडिश, जिन्होंने सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक जी का मान सबसे पहले ढूंढा था। अगला है भारतीय संविधान के किस भाग में भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में प्रावधान है? तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अभी एन टी पी सी में, रेलवे में, S S C C H S L में बार बार ये क्वेश्चन रिपीटेड होता है कि बताइए जो हमारा भारतीय संविधान है उसमें जो भारत के केंद्र शासित प्रदेश हैं इनसे कौन सा भाग संबंधित है? तो भाग आठ आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है कौन सी ट्रॉफी या जो कप है ये ब्रिज खेल से संबंधित है? तो दोस्तों जो आपकी होलकर ट्रॉफी है ये ब्रिज खेल से संबंधित हो जाएगा। अगला है भूता गीत, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, भूता गीत काफ़ी बार रिपीटेड हुआ है। तो भूता गीत जो है आपका ये किस राज्य से संबंधित है? तो भूता गीत जो है आपका ये केरल में होता है। अगला है हरित क्रांति का संबंध किससे है? तो दोस्तों सबको मालूम है हरित क्रांति का जो संबंध है ये गेहूं के उत्पादन से है और एम एस स्वामीनाथन इसके फाउंडर थे। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय प्रारूप भारतीय संविधान की प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? तो दोस्तों जो भारतीय संविधान की प्रारूप समिति यानी कि ड्राफ्ट कमेटी थी उसमें टोटल सात मेंबर थे। इसमें से जो अध्यक्ष थे वो थे भीमराव अंबेडकर जी, ठीक है। चलिए अगला है किस मिट्टी को खादर मिट्टी कहते हैं? तो दोस्तों आपसे पूछा जाता है बताइए बांगर कौन सी और खादर। तो दोस्तों जो खादर मिट्टी है ये नई जलोढ़ मिट्टी जो होती है उसको बोलते हैं, और जो बांगर है उसको हम पुरानी मृदा बोलते हैं। अगला है भागीरथी नदी का जो मुख्य स्रोत है वो क्या है? तो दोस्तों जो भागीरथी नदी है इसका जो मुख्य स्रोत है वो है गंगा। अगला है आनंद मठ, ये अभी S S C C H S L में जो दो हज़ार इक्कीस के प्रश्न दो हज़ार बाईस में पेपर हुआ है उसमें डिट्टो प्रश्न पूछा गया। बताइए कि जो आनंद जो ये पूछा गया था कि बताइए वंदे मातरम जो भारत का राष्ट्र राष्ट्रगीत है वो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के किस अध्याय से लिया गया है? तो आनंद मठ जो उपन्यास है इनका यहाँ से लिया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला है मिंजर मेला निम्नलिखित में से किस राज्य का लोकप्रिय मेला है? तो दोस्तों जो मिंजर मेला है ये हिमाचल प्रदेश का एक प्रसिद्ध मेला है।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से हरियाणा की पारंपरिक नाट्यशाला का एक रूप कौन सा है? तो दोस्तों हरियाणा की जो पारंपरिक नाट्यशाला है उसका जो स्वरूप है वो है स्वांग। तो दोस्तों आपकी जो आर्ट्स एंड कल्चर हो गए, डांस वाले हो गए, है ना, ये जो फेमस नृत्य वगैरह हुआ, इनसे क्वेश्चन एसएससी भर भर के क्वेश्चन पूछता है। इस बार तो हद ही कर दी एसएससी ने, जो दो हज़ार बाईस के एग्जाम ले रहा है इसमें कम से कम आठ से दस क्वेश्चन केवल और केवल आर्ट्स एंड कल्चर से देखने को मिले थे। तो ये टॉपिक मैं आपको अलग से कवर करा दूंगा, जो कि लास्ट ईयर जितने भी पूछे गए थे और जो पूछे जा सकते हैं, तो उसके लिए सिंपली चैनल पर बने रहिएगा। चलिए अगला है, एम ओ यू का पूर्ण रूप क्या होता है? तो इसका होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। क्या होता है? Memorandum of understanding. चलिए अगला है, गढ़ कटंगा निम्न में से किस जनजाति का साम्राज्य था? तो दोस्तों जो गढ़ कटंगा है ये गोंड जो जनजाति है इसका साम्राज्य था। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो दोस्तों जो केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम है ये उन्नीस सौ छियासी में शुरू किया गया था। अगला है, किस देश ने उन्नीसवीं शताब्दी से सार्वभौमिक मताधिकार दिया? तो दोस्तों उन्नीसवीं शताब्दी से सार्वभौमिक मताधिकार ये न्यूजीलैंड ने दिया। अगला है, उड़ीसा में सबसे बड़ी अप्रवाही पानी की झील कौन सी है? तो दोस्तों यानी अप्रवाही का मतलब होता है लेगून झील कौन सी है, ठीक है। तो उड़ीसा में सबसे बड़ी अप्रवाही अप्रवाही पानी की जो झील है वो है चिल्का झील, जिसे हम लेगून झील बोलते हैं। चलिए अगला है दोस्तों, डैश एक ऐसे नृत्य का रूप है जो कला में हिंदू और मुस्लिम विशिष्टता के अद्भुत संयोग का प्रतिनिधित्व करता है। तो देखिए इस तरीके से आपके जो S S C M T S है उसमें ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं कि बताइए कौन सा ऐसा नृत्य का रूप है जो कला में तो हिंदू है और मुस्लिम विशिष्टता के अद्भुत संयोग का प्रतिनिधित्व करता है, यानी हिंदू और मुस्लिम दोनों कलाओं का वो संयोग रखता है। तो चार ऑप्शन दे रखे थे आपको, उड़ीसा, कथकली, मणिपुर और कथक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कथक, जो कि कहाँ मनाया जाता है? ये उत्तर भारत में मनाया जाता है, जो उत्तर प्रदेश वगैरह हुआ है इस इन राज्यों में, ठीक है। चलिए अगला है, बेगम हजरत महल भारत के किस विद्रोह से संबंधित है? तो दोस्तों बेगम हजरत जो महल है ये सिपाही विद्रोह जो अठारह सौ सत्तावन में हुआ था या जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी उससे संबंधित है। और इन्होंने जो नेतृत्व ये कहाँ से किया था? तो ये इन्होंने लखनऊ से ये नेतृत्व किया था। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है कि a century is not enough जो बुक है इसके लेखक प्रसिद्ध भारतीय क्रिकेटर क्रिकेटर का नाम बताइए। तो a century is not enough इस पुस्तक के जो लेखक है वो है सौरभ गांगुली, जो वर्तमान में बी सी सी आई के हेड हैं, यानी कि board of control cricket in India के हेड हैं, ठीक है, अभी वर्तमान में। चलिए अगला है दोस्तों, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम ये कब पारित हुआ था? तो दोस्तों जो राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम है ये सन दो हज़ार पाँच में लागू हुआ था। दोस्तों आपको बता दूं, देखिए आप अभी अभी भी अगर आप मॉक टेस्ट नहीं दे रहे हैं तो बहुत ही बड़ी गलती कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि मॉक टेस्ट ये आपको बताएंगे कि आपकी गलती कहाँ हो रही है, कौन सा टॉपिक आपका कमजोर है, किस टॉपिक में आपको मजबूत करने की कोशिश है, मजबूत करने की ज़रूरत है ना, कहाँ पर आपकी वीकनेस है, कहाँ पर आपकी स्ट्रेंथ है, तो वो आपको सारी टाइमिंग वगैरह कैसे बिठानी है वो सब आपको मॉक टेस्ट से पता चलेगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको कहाँ से मॉक टेस्ट परचेस करना।
तो दोस्तों अगर आपको मॉक टेस्ट परचेस करना है तो टेस्ट बुक के आप कर सकते हैं S S C M T S के लिए, जिसमें भी ऑफर भी चल रहा है शायद, ठीक है, देख लेना। पाँच सौ चालीस से ज़्यादा एग्जाम मिल जाते हैं, इकतालीस हज़ार से ज़्यादा mock test, three ninety nine price है। बट जब आप हमारा coupon code V one N W four seven डाल देंगे तो आपको पचास से साठ रुपये डिस्काउंट भी देखने को मिल जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसमें देखिए क्या क्या कंटेंट मिलता है, इतना सारा आपको कंटेंट इसके अंदर मिल जाता है। प्रीवियस ईयर के हैं, देखिए दो सौ से ऊपर तो प्रीवियस ईयर है, फिर अट्ठावन चैप्टर टेस्ट, सोलह फुल टेस्ट, बीस सेक्शनल टेस्ट, ठीक है, लाइव टेस्ट, बहुत ही ज़्यादा कंटेंट आपको इसके अंदर मिलता है, ठीक है ये। और इतने सारे एग्जाम कवर होते हैं एस एस सी बैंक रेलवे, ठीक है। तो इतना सारा आपको कंटेंट इसमें मिलता है, पूरी एक साल की वैलिडिटी इसमें मिल जाती है, ठीक है। अभी तो शायद ऑफर चल रहा तो अठारह मंथ की भी मिल सकती है। तो जाइए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और इस कोड को डालना मत भूलिएगा। चलिए हम क्वेश्चन पर वापस आ जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी यानी कि जो एकता की प्रतिमा है, ये दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, ये किसकी प्रतिमा है? तो दोस्तों जो भारत में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी ये सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है, जो कि गुजरात राज्य में स्थित है। कहाँ पर है? गुजरात राज्य में भरूच जिले, केवड़िया सिटी जो है वहाँ पर स्थित है, ठीक है। आपसे स्थान भी पूछा था, केवड़िया सिटी भरूच जिला, ठीक है। अगला है स्ट्रेट फ्रॉम the heart, ये पुस्तक के लेखक कौन है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों, बार बार पूछी जाती है। स्ट्रेट फ्रॉम the heart ये बुक किसकी? कपिल देव की पुस्तक है। इन्होंने नाइनटीन एटी थ्री में भारत को पहला वर्ल्ड कप जिताया था। अगला है स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली में कौन सा शामिल नहीं है? तो दोस्तों जो स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली है बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा इसे लागू किया गया था, जिसमें कौन सा शामिल नहीं है? चार ऑप्शन आपको दिए गए थे, तो ग्राम समिति आपका जो है इसमें शामिल नहीं होगा। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, किस राज्य की समुद्र तट रेखा जो है सबसे लंबी है? तो दोस्तों जो आपकी कोस्टल लाइन है कुछ इस तरीके से, हमारा भारत का नक्शा है, ठीक है, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये कोस्टल लाइन जो है ये गुजरात की सबसे लंबी, गुजरात कुछ यहाँ पड़ता है, तो ये वाली जो पूरी लाइन है गुजरात की सबसे लंबी। अगर आपसे लेंथ पूछ ले तो सोलह सौ किलोमीटर हो जाएगी, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, किस युद्ध में नेपोलियन की पराजय हुई थी? तो दोस्तों जो नेपोलियन की पराजय हुई थी वो हुई थी वाटरलू का युद्ध अठारह सौ पंद्रह में हुआ था बेल्जियम में। अगला है किस रक्त ग्रुप ग्रुप वाले व्यक्ति को यूनिवर्सल डोनर माना जाता है, यानी कि कौन से ब्लड ग्रुप के जो व्यक्ति है उसे सर्व जो है दाता माना जाता है? तो ये है आपका ओ नेगेटिव, ध्यान रखना ओ नेगेटिव, ये ओ नेगेटिव लगाना। और अगर आप जो पूछे सर्वग्राही कौन है तो वो होगा ए बी पॉजिटिव, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला है दोस्तों, योजना आयोग का गठन कब हुआ था? तो दोस्तों योजना आयोग का जो गठन है ये पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बहुकोशिकीय जानवर नहीं है? तो दोस्तों जिसमें बहुत सारी कोशिकाएं नहीं होती ऐसा कौन सा जानवर है? मानव में ढेर सारी कोशिकाएं होती है, बिल्ली में होती है, घोड़े में भी होती है, बट जो आपका अमीबा होता है ये एक कोशिकीय जीव होता है, ठीक है, तो ये आंसर हो जाएगा। अगला है मिग ट्वेंटी वन का उड़ान भरने वाली पहली भारतीय पहली महिला भारतीय वायुसेना अधिकारी कौन है जिन्होंने मिग ट्वेंटी वन चलाया था? तो ये है अवनी चतुर्वेदी। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध में अपने प्राणों का बलिदान करने वाले भारतीय सैनिकों की याद में बनाए गए अखिल भारतीय युद्ध स्मारक को आज किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न पूछा जाएगा क्योंकि अब ये चर्चा में रहा था। ठीक है, तो प्रथम विश्व युद्ध में अपने प्राणों का बलिदान करने वाले भारतीय सैनिकों की याद में बनाए गए अखिल भारतीय युद्ध स्मारक को आज इंडिया गेट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सबसे कठोर पदार्थ है? तो दोस्तों इन चार ऑप्शन दिए गए थे, सबसे कठोर पदार्थ कौन सा हो जाएगा? तो दोस्तों इसमें हो जाएगा हीरा जो है आपका सबसे कठोर पदार्थ हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, स्पर्श के कारण पौधों में होने वाली दिशात्मक वृद्धि क्या कहलाती है? तो दोस्तों स्पर्श के कारण जैसे ही आप पौधे को छुएंगे तो उसमें एक दिशात्मक वृद्धि होती है, उसे क्या बोलते हैं? तो उसे बोलते हैं स्पर्शानुवर्तन। ठीक है, चलिए तो दोस्तों साइंस के प्रश्न भी आप देख रहे हैं कितना अच्छा खासा लेवल इसमें पूछा जाता है और यही प्रश्न है जो बार बार रिपीट होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस वर्ष में लोकतांत्रिक संविधान अपनाया था? तो दोस्तों जो आपका अमेरिका है इसने लोकतांत्रिक संविधान जो है ये उन्नीस सौ सत्तासी में अपनाया था। अगला है, भारत में पाँच सौ और हज़ार रुपये की करेंसी नोट किस वर्ष में अमान्य घोषित कर दिए गए थे? तो सबको मालूम है दोस्तों नव आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को पाँच सौ और हज़ार के नोट को अवैध घोषित कर दिया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, सबसे छोटा जीवित पक्षी कौन सा है? तो दोस्तों सबसे छोटा जो जीवित पक्षी आपको दिख रहा होगा हमिंग बर्ड हो जाएगा। अगला है, ग्यारह सौ बानवे के तराइन के युद्ध में पृथ्वीराज चौहान किसके हाथों पराजित हुए थे? तो दोस्तों जो ग्यारह सौ बानवे का आपका तराइन का जो युद्ध था इसमें पृथ्वीराज चौहान जो है मोहम्मद गौरी के हाथों पराजित हुई है। दोस्तों तराइन के दो युद्ध लड़े गए थे, एक आपका ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा गया जिसमें किसकी विजय होती है? पृथ्वीराज चौहान की। किसकी विजय? पृथ्वीराज चौहान की। दूसरा लड़ा गया ग्यारह सौ बानवे में जिसमें किसकी जीत होती है? मोहम्मद गौरी की। ठीक है, तो ध्यान रखना तराइन के दो युद्ध थे, ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान जीते थे और बानवे में मोहम्मद गौरी जीत गया था। चलिए अगला है दोस्तों, भारत ने स्वतंत्र होने के बाद पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय हॉकी टीम पर आधारित एक फिल्म बनाई गई थी, उसका नाम क्या था? तो आज से दोस्तों तीन चार साल पहले सत्रह या अठारह में I think याद है, गोल्ड पिक्चर आई थी जो कि अक्षय कुमार ने बनाई थी। ठीक है, तो ये भारत ने पहला गोल्ड मेडल जीता था नाइनटीन ट्वेंटी एट में, एम्स्टर्डम में ये ओलंपिक हुए थे हॉकी में, तो उसके ऊपर ये आधारित फिल्म थी। ठीक है, चलिए अगला है, महानदी और गोदावरी के जो डेल्टा हैं ये किस मिट्टी से समृद्ध हैं? तो दोस्तों जो महानदी और जो गोदावरी नदी है इसके जो डेल्टा है ये जलोढ़ मृदा से समृद्ध हैं। अगला है, जी एस टी का पूरा अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों जी एस टी का जो पूरा अर्थ होता है वो होता है आपका गुड्स एंड सर्विस टैक्स। क्या होता है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स हो जाएगा। और इसे कब लागू किया गया था? एक जुलाई दो हज़ार सत्रह। कब? एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को लागू किया गया था। चलिए अगला है दोस्तों, पत्तियों में मौजूद जो हरा रंग होता है ये किस नाम से जाना जाता है? तो पत्तियों में जो मौजूद हरा रंग होता है ये क्लोरोफिल नाम से जाना जाता है। और दोस्तों आपसे पूछा था बताइए क्लोरोफिल में कौन सी धातु पाई जाती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आपसे पूछा जाए तो मैग्नीशियम धातु पाई जाती है। कौन सी? मैग्नीशियम धातु जो है इसमें पाई जाती है। अगला है, डैश एक पक्षी है जो शांति का प्रतीक है। तो दोस्तों सबको मालूम है जो कबूतर होता है ये शांति का प्रतीक है। पिछले जो हमारे प्राचीन काल था उसमें यहाँ इस इसी के द्वारा चिट्ठी वगैरह भेजी जाती थी। अगला है, आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक पिएट्रा ड्यूरा निम्नलिखित में से किस स्मारक में पाई जाती है? तो देखिए किसने स्टैटिक जीके से किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं कि बताइए आर्किटेक्चर से की जड़ने की तकनीक जिसका नाम है पिएट्रा ड्यूरा, ये निम्नलिखित में से किस स्मारक में पाई जाती है? इतने सारे ऑप्शन दिए गए थे जिसमें ताजमहल सही आंसर हो जाएगा। ताजमहल को किस पद्धति के द्वारा बनाया गया? पिएट्रा ड्यूरा। अगला है, नमक का रासायनिक नाम क्या होता है? तो दोस्तों सबको मालूम है एन ए सी एल यानी कि सोडियम क्लोराइड। लावड़ी कौन से राज्य का लोक नृत्य है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार रिपीट होता है। लावड़ी जो है आपका ये महाराष्ट्र का लोक नृत्य हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, पुस्तक इंडिया दो हज़ार बीस किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों पुस्तक इंडिया दो हज़ार बीस जो है ये doctor A P J Abdul Kalam के द्वारा लिखी गई है। अगला प्रश्न है, तमिलनाडु की प्रख्यात शास्त्रीय नृत्य शैली कौन सी है? तो दोस्तों जो तमिलनाडु की प्रख्यात शास्त्रीय नृत्य शैली ये है भरतनाट्यम। चलिए अगला है, इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो दोस्तों इंग्लिश चैनल जो है ये फ्रांस और ब्रिटेन के मध्य स्थित है और इसको तैरकर पार करने वाली पहली भारतीय महिला है आरती साहा। चलिए, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में कहाँ से निकलती है? तो दोस्तों जो नर्मदा नदी है ये मध्य प्रदेश में बहती है और ये अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। चलिए अगला है, भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र कौन सा होता है? तो दोस्तों भारतीय अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र प्रमुख होते हैं। पहला होता है कृषि, दूसरा होता है निर्माण यानी कि उद्योग वगैरह, और तीसरा होता है आपका सेवा वगैरह क्षेत्र, ठीक है, जिसमें आप सेवा वगैरह देते हैं। चलिए अगला है दोस्तों, भारत का एक प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों लौह अयस्क जो क्षेत्र है भारत का एक प्रमुख वो है उड़ीसा और झारखंड वाला क्षेत्र। अगला है, बैस्टिल जेल पर जनता के हमले की कौन सी घटना को जन्म दिया था? तो दोस्तों बैस्टिल जेल पर जनता के हमले की घटना ने फ्रांस की जो क्रांति हुई थी उसको जन्म दिया था। अगला है, डी एन ए का पूर्ण रूप क्या होता है? तो दोस्तों इसका पूर्ण रूप होता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। क्या होता है? Deoxy ribonucleic acid. चलिए अगला है, उन्नीस सौ बीस में कहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक हुई थी? तो दोस्तों जितने भी आपके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन हुए हैं वहाँ से एक क्वेश्चन अक्सर देखने को मिलता है। तो उन्नीस सौ बीस की जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक हुई कहाँ हुई थी? ये नागपुर में हुई थी। चलिए अगला देखते हैं, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है? तो दोस्तों आपकी जो फीमर है जो कि कहाँ जांघ में स्थित होती है, ये मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है, ठीक है। अगर सबसे छोटी पूछ ले तो वो होती है आपकी स्टेपीज। स्टेपीज सबसे छोटी होती है जो कि कान में आपके पाई जाती है, ठीक है, कान में। चलिए अगला है दोस्तों, नॉमिनल जी डी पी के आधार पर भारत दो हज़ार अठारह में विश्व की कौन सी जो है अर्थव्यवस्था था? तो ये सातवीं था। ये देखिए उस समय करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। चलिए अगला है, श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त हुआ था? तो दोस्तों जो श्रीलंका में गृह युद्ध ये सन दो हज़ार नौ में समाप्त हुआ था। अगला है, निम्न में से कौन सा अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों जो अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है वो है आपका लार ग्रंथि, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत देश का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो दोस्तों जो भारत देश है इसका सबसे छोटा जो राज्य है वो है गोवा। ये एरिया वाइज है, ठीक है, एरिया वाइज। अगर आपसे पूछे जनसंख्या वाइज कौन सा छोटा राज्य है, जनसंख्या वाइज, तो कौन सा हो जाएगा? सिक्किम हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आपको जो इसकी जनसंख्या से जो पॉपुलेशन है भारत की जो जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह वाली, उससे रिलेटेड डेफिनेटली ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलने वाला है। अभी एन टी पी सी में भर भर के क्वेश्चन पूछे गए, एस एस सी दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन भर भर के, सॉरी दो हज़ार बाईस वाले एग्जाम में भर भर के क्वेश्चन पूछे गए, किससे? जनसंख्या से। तो जनसंख्या को अच्छे से पढ़ के जाइएगा, एक क्वेश्चन डेफिनेटली आपको मिलने वाला है। हो सकेगा तो आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको उसको पढ़ा दूंगा, जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट है पाँच मिनट के अंदर, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, ठीक है, तो छोटा एरिया के वाइज गोवा हो गया, अगर जनसंख्या में देखें तो सिक्किम हो जाएगा। अब सबसे बड़ा पूछ ले तो राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। चलिए एरिया वाइज। अगला है, ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो दोस्तों ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला है पी वी सिंधु, जिन्होंने सन दो हज़ार सोलह में रियो में ओलंपिक में जीता था। और ये कौन सी खिलाड़ी हैं? बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं। कौन सी? बैडमिंटन। चलिए अगला प्रश्न है, जिन जैकस एक प्रसिद्ध डैश थे, तो जिन जैकस जो थे एक चिंतक थे। अगला है, सोवियत जो संघ है यानी कि यू एस एस आर, ठीक है, तो ये किस वर्ष में टूटा था? तो ये सन उन्नीस सौ इक्यानवे में टूट गया था। अगला है, भारत के मुख्य न्यायाधीश, भारत के वर्तमान में जो मुख्य न्यायाधीश है वो कौन है? तो दोस्तों जो भारत में वर्तमान के वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश है वो है एन वी रमन्ना, जो कि अड़तालीसवें नंबर के हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला है, डैश को लाइट ऑफ एशिया यानी कि एशिया की ज्योति के रूप में भी जाना जाता है। तो दोस्तों किसको एशिया की ज्योति यानी कि लाइट ऑफ एशिया के रूप में जाता है? तो यह है भगवान बुद्ध, ठीक है। चलिए कंप्यूटिंग के क्षेत्र में वी जी ए का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों कंप्यूटर से भी आपके एक दो क्वेश्चन रिपीट होते हैं और ये क्वेश्चन काफ़ी रिपीट होता है कि बताइए कंप्यूटर के क्षेत्र में वी जी ए का पूर्ण रूप क्या होता है? इसका पूर्ण रूप होता है वीडियो ग्राफिक्स एरे। क्या होता है? वीडियो ग्राफिक्स एरे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रोटीन्स कितने अमीनो एसिड्स से मिलकर बने होते हैं? तो जो प्रोटीन्स हैं आपको मालूम हुआ ये अमीनो एसिड्स से मिलकर बने होते हैं, तो कितने अमीनो एसिड, संख्या बताइए। तो प्रोटीन जो है ये बीस अमीनो एसिड से मिलकर बने होते हैं। अगला है, उस्ताद अलाउद्दीन खां हिंदुस्तानी संगीत के किस घराने से संबंधित है? तो दोस्तों उस्ताद अलाउद्दीन खान है ये जयपुर घराने से संबंधित है। अगला है, एप्पल के द्वारा सफारी पहली बार कब जारी किया गया था? तो दोस्तों जो सफारी ब्राउज़र है ये एप्पल का है, ठीक है, तो इसे पहली बार कब जारी किया गया था? सन दो हज़ार तीन में इसे पहली बार जारी किया गया था। अगला है, टिहरी बांध की ऊंचाई कितनी है?
तो दोस्तों जो आपका टेहरी बांध है इसकी जो ऊंचाई है वो है दो सौ साठ पॉइंट पाँच मीटर और ये कहाँ स्थित है? ये उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, और ये नदी पूछ ले आपसे तो ये हो जाएगी आपकी कौन सी? भागीरथी नदी। कौन सी हो जाएगी? भागीरथी नदी पर है दो सौ साठ पॉइंट पाँच मीटर उत्तराखंड में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर के आपातकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो उन्नीस सौ पचहत्तर से या सतहत्तर में आपातकाल लगा था भारत में, उस समय भारत के राष्ट्रपति थे फ़खरुद्दीन अली अहमद। कौन थे? फ़खरुद्दीन अली अहमद राष्ट्रपति थे। अगला है अमृतसर संधि, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अमृतसर संधि पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? तो दोस्तों अमृतसर संधि पर अट्ठारह सौ नौ में हस्ताक्षर किए गए थे। अगला है रैले आयोग उन्नीस सौ दो को डैश में सुधारों की संस्तुति के लिए नियुक्त किया गया था। तो दोस्तों रैले आयोग जो है इसका गठन उन्नीस सौ दो में किया गया था, तो इसको जो है शिक्षा व्यवस्था में सुधारों के लिए लाया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला है सार्क यानी कि S A S R C का जो सचिवालय है ये कब स्थापित किया गया था? तो दोस्तों इसका सचिवालय नाइनटीन एट्टी सेवन में स्थापित किया गया था। अगर पूछ ले सार्क की स्थापना कब हुई थी तो ये उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। मुख्यालय पूछ ले नेपाल के काठमांडू में, काफ़ी बार पूछा जाता है, ठीक है, नेपाल के काठमांडू में स्थित है, ठीक है, उन्नीस सौ पचासी में स्थापना होती है। अगर सचिवालय पूछ ले तो उन्नीस सौ सत्तासी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, मैग्नस कार्लसन जो है, मैग्नस कार्लसन किस खेल से संबंधित है? तो ये शतरंज यानी कि चेस से संबंधित हो जाएंगे। और भारत के जो शतरंज खिलाड़ी हैं वो हैं कौन? पंकज आडवाणी, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीवों में खुला परिसंचरण तंत्र होता है? तो दोस्तों जो आपके मोलस्का होते हैं इनमें खुला परिसंचरण तंत्र होता है, ठीक है। चलिए अगला है कितने भारतीय राज्यों की सीमाएं भूटान की सीमा से लगती हैं? तो दोस्तों जो भूटान है आपको मालूम होगा ये कुछ सिक्किम के बगल में स्थित है, तो इससे भारत की जो है चार राज्य लगते हैं, ठीक है। कौन कौन से? तो आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, पास, पी से हो गया पश्चिम बंगाल, ए से हो गया आसाम, ए से हो गया अरुणाचल प्रदेश और एस से हो गया सिक्किम, ठीक है। चलिए अगला है, देखिए जनसंख्या से एक और क्वेश्चन आया कि बताइए वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार केरल में लिंगानुपात क्या था? तो केरल में जो लिंगानुपात था वो था एक हज़ार चौरासी, जो कि सभी राज्यों में सर्वाधिक था। अगला है चवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम कब लागू किया गया था? तो दोस्तों चवालीसवां संविधान संशोधन जो है ये उन्नीस सौ अठहत्तर में इसे लागू किया गया था। अगर आपसे बयालीसवां पूछ ले तो उन्नीस सौ छिहत्तर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ छिहत्तर। अगला है ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों ईडन गार्डन जो स्टेडियम है आपसे पूछा जाएगा कहाँ स्थित है, तो कोलकाता में। स्थापना कब हुई थी? अट्ठारह सौ चौंसठ में हुई थी। अगला है प्रसिद्ध पुस्तक the God of small things, कौन सी पुस्तक है? The God of small things, इसके लिए जो लेखक है इसके कौन है? तो ये हैं अरुंधति रॉय। इसके लिए इन्होंने बुकर अवार्ड भी मिल चुका है, ठीक है। तो काफ़ी फेमस बुक है, ठीक है। कौन सी? The God of small things.
चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, दाचीगम जो राष्ट्रीय उद्यान है ये भारत के किस राज्य में स्थित है? तो काफ़ी फेमस है कि दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये जम्मू और कश्मीर में स्थित हो जाएगा। ये किस लिए फेमस है? तो यहाँ पर हिरण पाए जाते हैं, क्या हिरण पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए कस्तूरी हिरण। अगला है सागा दावा जो है ये किस राज्य का त्यौहार है? तो दोस्तों देखिए त्योहारों से आपने देखा कितने सारे क्वेश्चन पूछे गए और अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे गए। तो सागा दावा जो है ये आपका सिक्किम राज्य का त्यौहार है। अगला है चांदी का आपेक्षिक अपेक्षित जो घनत्व है वो कितना होता है? तो दोस्तों चांदी का जो आपेक्षिक घनत्व है ये टेन पॉइंट एट होता है। चलिए अगला है भारत के कृषि क्षेत्र में सामान्यतः किस प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है? तो दोस्तों भारत के कृषि क्षेत्र में सामान्यतः प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है। चलिए अगला है नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? तो ये तो आना ही आना है, तो ये इनका संबंध है भाला फेंक से। इन्होंने टोक्यो ओलंपिक जो हुआ था उसमें गोल्ड जीता था और रिकॉर्ड पूछा जाए तो सत्तासी पॉइंट अट्ठावन, कितना सत्तासी पॉइंट अट्ठावन मीटर का इन्होंने भाला फेंका था, ठीक है। चलिए अगला है चार मीनार कहाँ स्थित है? तो दोस्तों चार मीनार जो है ये हैदराबाद में स्थित है, जिसे कुली कुतुब शाह के द्वारा बनाया गया था। चलिए अगला है डैश ने दो हज़ार छह में पाकिस्तान के विरुद्ध पहले ही ओवर में हैट्रिक यानी कि तीन विकेट ली थी और इस प्रकार भी ऐसा करने वाले पहले और आज तक की एकमात्र गेंदबाज बने। तो दोस्तों इरफान पठान जो थे इन्होंने सन दो हज़ार छह में पाकिस्तान के खिलाफ पहला मैच खेला और पहले ही ओवर में तीन विकेट ले लिए थे, ठीक है। ऐसा करने वाले एकमात्र खिलाड़ी हैं अब तक के, ठीक है। चलिए सबसे बड़ा जो नदी द्वीप है ये माजुली नदी द्वीप है, ये किस नदी में स्थित है? तो दोस्तों जो सबसे बड़ा नदी द्वीप नदी द्वीप है ये माजुली द्वीप है, जो कि भारत के असम राज्य में स्थित है और ये ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है, ठीक है। चलिए अभी यहाँ पर बाढ़ भी आई हुई है बहुत भयंकर, ठीक है। चलिए नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो दोस्तों जो आपकी नीली क्रांति है इसका संबंध मत्स्य उत्पादन से है, ठीक है, मछली उत्पादन से, यानी कि जो समुद्र के उत्पादन होते हैं उससे, और हरित क्रांति गेहूं से, ठीक है। चलिए भारत की पहली महिला चुक महिला मुख्य चुनाव आयुक्त, ठीक है, तो भारत की पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त जो थी ये कौन थी? तो ये थी रमा देवी, यानी कि चीफ इलेक्शन कमीशन, ठीक है। चलिए किस पाकिस्तानी जनरल ने वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में अपने देश में सैन्य शासन लागू किया था? तो दोस्तों जो पाकिस्तान उन्नीस सौ निन्यानवे पाकिस्तान ने जब सैन्य शासन लागू किया था उस समय परवेज जो मुशर्रफ थे उसमें उन्होंने लागू किया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, पुस्तक the origin of species के लेखक कौन है? तो दोस्तों जो काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, साइंस की ये बुक है, तो इसके जो लेखक हैं वो है चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन, ठीक है। चार्ल्स डार्विन आपको लिखा मिल जाएगा the origin of species. पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को संवैधानिक सुधारों की शर्तों पर बातचीत करने के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से मोहनदास करमचंद गांधी ने डैश के साथ उच्च स्तरीय आधिकारिक बैठक में भाग लिया था। तो दोस्तों ये लिया था लॉर्ड इरविन के साथ। और दोस्तों जो डेट दिख रही है आपको पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, इसको इरविन समझौता के नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा इरविन समझौता कब हुआ था, तो इरविन जो समझौता ये पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था। किस किस के बीच हुआ था? तो महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच। किसके लिए हुआ था? संवैधानिक सुधारों के लिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बार बार ये रिपीटेड होता है। चलिए अगला प्रश्न है, किस विशेष निर्णय या कानून को रोकने के लिए किसी व्यक्ति, पार्टी या राष्ट्र के अधिकार को क्या कहा जाता है? अगर कोई भी कानून लाया गया है, अगर उसे हमें रोकना है, ठीक है, तो वो को जो रोकता है उसको हम वीटो पावर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Veto power. चलिए नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, दो हज़ार बीस के ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ किया गया था? तो दोस्तों दो हज़ार बीस के जो ओलंपिक गेम्स हैं इनका आयोजन टोक्यो में किया गया था दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। चलिए निम्न में से कौन भारतीय शास्त्रीय संगीत की प्रख्यात गायिका हैं? तो दोस्तों जो शोभा मुदगल है ये भारतीय शास्त्रीय संगीत की एक गायिका है, ठीक है। चलिए अगला है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों जो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ सोलह में की गई थी। किसके द्वारा? पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा, ठीक है। या यहाँ पर आपको महामना भी देखने को मिल सकता है, ठीक है, इनका ही नाम है महामना। अगला है, बी सी सी आई के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं ये कौन है? तो अभी मैंने बताया था कि जो आपके सौरभ गांगुली हैं ये उनतालीसवें अध्यक्ष हैं बी सी सी आई के, ठीक है, बी सी सी आई के। और इनकी एक बुक है a century is not enough, ठीक है। चलिए अगला है, भारत और श्रीलंका को डैश के द्वारा विभाजित किया गया है। तो जो भारत है हमारा कुछ इस प्रकार से देखिए, है ना, और यहाँ पर श्रीलंका है, तो इसको ये किस किसके द्वारा अलग होते हैं? तो इसे होते हैं पाक जल डमरू मध्य, यानी कि पाक जो स्ट्रेट है, पाक जल संधि है, उसके द्वारा ये अलग होते हैं, ठीक है। चलिए खरीफ फसलों को डैश मौसम की शुरुआत के साथ बोई जाने वाली फसलों के रूप में वर्णित किया जाता है। तो खरीफ की फसलें किस मौसम के शुरुआत में बोई जाती हैं? तो ये जब वर्षा मौसम आपका शुरू होता है उस समय खरीफ की फसलों को बोया जाता है। अगला है, अगस्त अट्ठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश संसद में एक अधिनियम पारित किया गया जिससे कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया गया। इस इसे कौन सा अधिनियम या एक्ट कहा गया? तो दोस्तों जब अठारह सौ अट्ठावन था इसे भारत सरकार अधिनियम कहा गया था। कौन सा कहा गया था? भारत सरकार अधिनियम। चलिए अगला है, भारतीय रेगिस्तान डैश पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है। तो आपका जो भारतीय रेगिस्तान है ये अरावली की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है। और अरावलियाँ की पहाड़ियाँ जो है ये दिल्ली से लेकर राजस्थान तक फैली हैं, ठीक है। और इसका सबसे ऊंचा शिखर जो है वो है माउंट आबू। कौन सा है? माउंट आबू, ठीक है, माउंट आबू हो जाएगा, जिसकी ऊंचाई है सत्रह सौ बाईस मीटर। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए चलो इसका थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं हम दोस्तों, इसमें ब्लू कर लेते हैं, थोड़ा डार्क दिखेगा आपको। चलिए अगला है, निम्न में से कौन परिसंचरण तंत्र प्रणाली का हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर तीन चार ऑप्शन दिए गए थे जिसमें बिल्ली, धमनियाँ, सिराएँ और कोशिकाएं। तो जो परिसंचरण तंत्र का आपका हिस्सा नहीं है वो हो जाएगी बिल्ली, ठीक है। चलिए अगला है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग डैश के लिए नहीं किया जाता है। ठीक है, तो चार ऑप्शन दे रखे थे कि बताइए सोडियम हाइड्रोक्साइड है, इसका उपयोग आप कहाँ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए अखबार बनाने में, धातुओं की चिकनाई हटाने में, साबुन बनाने में, तो कहाँ नहीं किया जा सकता? तो अचार को परिरक्षित करने के लिए हम इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं। ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का, बाकी हम कर सकते हैं। ठीक है, चलिए और अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो ये हो जाएंगे शक्तिकांत दास, जो कि हमारे अभी पच्चीसवें गवर्नर है। कथकली के जो अगर आपसे पूछ ले दोस्तों कि रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई, तो एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस कब हुई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को स्थापना हुई थी। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला है, कथकली की जड़ें किस राज्य में, यानी कि ये पूछा गया सिंपली कथकली कहाँ का फेमस जो है ये नृत्य है, तो ये केरल का हो जाएगा। ठीक है, और तमिलनाडु का कौन सा हो जाएगा? भरतनाट्यम। अगला है, एजी एक महंगी, नरम, सफ़ेद और चमकदार धातु है जिसे आमतौर पर डैश के रूप में जाना जाता है। तो एजी एजी को हम बोलते हैं सिल्वर यानी कि चांदी। अगर आपसे ये पूछ रहे दोस्तों कि इसका जो जो आपका एटॉमिक नंबर होता है यानी कि जो परमाणु क्रमांक होता है वो क्या होता है, तो दोस्तों इसका जो परमाणु क्रमांक होता है वो होता है आपका सैंतालीस। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो अभी मैंने बताया था कान की हड्डी है, कौन सी? स्टेपीज। सबसे बड़ी पूछ ले तो कौन सी हो जाएगी? फीमर है, जो कि जांघ में होती है। जम्मू और कश्मीर को कौन से अनुच्छेद यानी कि धारा के तहत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था? तो ये था तीन सौ सत्तर, अब इसे हटा दिया गया है। चलिए, अर्थशास्त्री डैश ने नाइनटीन नाइन्टी एट में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था। तो दोस्तों जो अमर्त्य सेन है ये एक भारतीय अर्थशास्त्री, इन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में नोबेल अवार्ड मिला था अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, और इन्हें कौन सा क्षेत्र बोला गया था? कल्याणकारी अर्थशास्त्र। कौन सा? कल्याणकारी अर्थशास्त्र। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसके लिए इन्होंने अवार्ड मिला था। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान का नागरिकत्व नागरिकत्व पर धारा किस देश के संविधान से प्रेरित है? यानी कि जो भारतीय संविधान में जो नागरिकता का जो नागरिकता की जो एक्ट है वो कहाँ से लिए गए हैं? तो ये यू के यानी कि जो यूनाइटेड किंगडम है वहाँ से लिए गए हैं। चलिए, लठमार होली कहाँ में मनाई जाती है? तो दोस्तों जो लठमार होली है ये आपके बनारस और नंदगांव में मनाई जाती है। ठीक है, कहाँ पर? बनारस और नंदगांव। हवा महल कौन से शहर में स्थित है? तो सबको मालूम है जो हवा महल है ये जयपुर में स्थित हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन फ्रांसीसी क्रांति के आदर्शों से प्रेरित था? तो दोस्तों जो आपका टीपू सुल्तान था ये फ्रांसीसी क्रांति के आदर्शों से प्रेरित था। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, लक्षद्वीप समूह में, लक्षद्वीप जो समूह है ये डैश में स्थित है। तो लक्षद्वीप जो समूह है ये कहाँ स्थित है ये आपको मालूम होगा, ये कुछ भारत है इस प्रकार से। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर जो जो आपका अरब सागर है यहाँ पर स्थित है लक्षद्वीप। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय उपखंड में जन्म देने वाला कौन सा भक्ति संगीत सूफी भक्ति संगीत का एक रूप है? तो दोस्तों जो भारतीय उपखंड में जन्म लेने वाला भक्ति संगीत जिसे हम सूफी भक्ति संगीत बोलते हैं, यह है आपका कव्वाली, ठीक है। निम्न में से कौन सी धातु सबसे अधिक तन्य है, यानी कि उसे खींचा जा सकता है, मुलायम है, ठीक है, तो ये हो जाएगी सोना। सोने का अगर आपसे पूछ ले कि इसका जो बताइए जो रासायनिक नाम होता है वो क्या होता है, तो वो होता है ओडम। क्या होता है? ए यू बोलते हैं। इसका जो आपका वो होता है ना एटॉमिक नंबर, वो होता है सेवेंटी नाइन। कितना होता है दोस्तों? सेवेंटी नाइन आपका इसका हो जाएगा। चलिए यहाँ पर तन्ने की जगह अगर डक्टाइल लिख दे तब भी आपका आंसर होगा, ठीक है। वो कभी कभी क्या करता है इंग्लिश में ही लिख देता है, हिंदी को भी, ठीक है, तो डक्टाइल आपको लिखा मिल सकता है। अगला है दोस्तों, डैश प्राय प्रकृति में रेतीली और गुण में लवणीय होती है। तो कौन सी मिट्टी ऐसी है जो कि रेतीली और लवणीय होती है? तो वो है शुष्क मिट्टी। कौन सी? शुष्क मिट्टी, सूखी मिट्टी। अगला है, डैश जो है जम्मू और कश्मीर के बंजारे हैं। देखिए किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जम्मू और कश्मीर के बंजारे कौन है? तो ये है गुज्जर बकरवाल। कौन है? गुज्जर बकरवाल जो है जम्मू कश्मीर के बंजारे हैं। अगला है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाले सबसे कम उम्र के प्राप्तकर्ता कौन बने हैं? तो दोस्तों ये थे अभिनव बिंद्रा, जिन्होंने सन दो हज़ार आठ में जो बीजिंग में ओलंपिक हुआ था उसमें गोल्ड जीता था। क्या जीता था? गोल्ड जीता था। और ये खिलाड़ी किसके हैं? शूटिंग के। किसके खिलाड़ी हैं? शूटिंग के खिलाड़ी हैं, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हमने बता दिए। चलिए अगला प्रश्न है, गांधी इरविन समझौता भारत के निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित था? तो ये जो आंदोलन था ये था सविनय अवज्ञा आंदोलन, जिससे गांधी इरविन समझौता संबंधित था। और ये कब हुआ था मैंने बताया था आपको अभी ऊपर, पाँच मार्च, डेट सहित पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा डेट सहित, उन्नीस सौ इकतीस को। नेक्स्ट है, विषाणुओं के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इसे हम वायरोलॉजी कहते हैं, ठीक है। तीन सौ कैच लपकने वाले भारत के पहले विकेट कीपर कौन बने हैं? तो दोस्तों तीन सौ कैच लेने वाले भारत के पहले wicket keeper only on M S Dhoni, ठीक है। पत्ती की निचली सतह पर स्थित छोटे छोटे छिद्रों को क्या कहते हैं? तो दोस्तों जो पतली की छोटी जो पतली के जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं ना पत्ती पर आपने देखे होंगे, उसी के द्वारा वो क्या करता है, जो बाष्पोत्सर्जन की क्रिया है वो उसके द्वारा करता है। तो इसको हम छोटे छोटे जो छिद्र होते हैं इनको क्या बोलते हैं दोस्तों, ठीक है, छोटे छोटे छिद्रों को इनको हम बोलते हैं रंध्र। क्या बोलते हैं? रंध्र हम बोलते हैं, रंध्र। या फिर आपको इंग्लिश में भी लिखा मिल सकता है क्या, स्टोमाटा, स्टोमाटा, ध्यान रखिएगा ये ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रंध्र हिंदी में और स्टोमाटा कभी कभी वो ये साइंटिफिक लैंग्वेज में ही आपको लिख के देता है, ठीक है, दोनों के ध्यान रखिएगा। अगला है, सत्य के प्रयोग यानी कि my experiment with the truth dash की आत्मकथा है। तो सबको मालूम है जो महात्मा गांधी की बुक है सत्य के प्रयोग, my experiment with the truth. अगला है दोस्तों, भारत सरकार में युवा मामलों और खेल के वर्तमान कैबिनेट मंत्री कौन है? तो वर्तमान में जो अनुराग ठाकुर हैं ये युवा मामलों और खेल मंत्रालय के मंत्री हैं। चलिए, प्लासी का युद्ध किस वर्ष में लड़ा गया था? तो दोस्तों जो प्लासी का युद्ध है ये भागीरथी नदी के तट पर लड़ा गया था बंगाल में, सन सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला व रॉबर्ट क्लाइव के बीच ये लड़ा गया था। ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने बता दिए। दोस्तों अगर हमारा एफर्ट अच्छा लग रहा है, वीडियो आपको अच्छा लग रहा है और क्वेश्चन आपको लग रहे हैं कि बाकी में एक लेवल है क्वेश्चन का और ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसके लिए सिंपली चैनल को सब्सक्राइब करें और कम से कम अपने तीन दोस्तों को शेयर करें, उनको भी पढ़ने का मौका दें, उनको भी बताएं कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए, और नेक्स्ट वीडियो में मैंने बता दिया आपके जो प्रीवियस ईयर के टॉपिक वाइज हम क्वेश्चन लेंगे लेके आएंगे वाले, और डेली एक मॉडल पेपर आएगा। आज आज आपको पहला मॉडल पेपर मिल जाएगा, डेली मिलेगा जब तक आपके एग्जाम कंप्लीट नहीं होते। ठीक है, तो उसके लिए सिंपली चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत के मशहूर शहनाई वादक कौन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। भारत के मशहूर शहनाई वादक कौन है? तो ये हो जाएंगे बिस्मिल्लाह खां। उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है जिसके द्वारा आनुवांशिक रूप से समान व्यक्ति उत्पादित किए जाते हैं? तो उसको हम बोलते हैं क्लोनिंग। क्या बोलते हैं? क्लोनिंग। ठीक है, चलिए अगला है, भारतीय संगीतकार डैश ने अकादमी पुरस्कार जीता है। तो चार ऑप्शन दे रखे थे, तो इनमें से बताइए किस जो संगीतकार हैं उन्होंने अकेडमी अवार्ड जीता है, यानी कि ऑस्कर अवार्ड। कौन सा ऑस्कर अवार्ड? तो जीता है ए आर रहमान ने। ठीक है, चलिए अगला है, कौन सा मूत्र प्रणाली का हिस्सा नहीं है? इधर से चार ऑप्शन दे रखे थे, तो देखिए आपको वैसे ही ये जो ऑप्शन थे वो भी लगभग आपको ऐसा लग रहा था कि देख के ही पहचान जाओ। देखिए मूत्रा से तो मूत्र से ही संबंधित, मूत्र मार्ग भी, मूत्र वाहिनी। ठीक है, तो तीनों आपके मूत्र प्रणाली, बस ब्रोंकाई जो है ये नहीं है, ये किससे संबंधित है? ठीक है, तो ये आपका शायद श्वास नली से संबंधित है I think. ठीक है, आप एक बार कंफर्म कर लेना। ठीक है, जहाँ तक मैंने पढ़ा है तो ये ब्रोंकाई से है। ठीक है, चलिए आपको अगर किसी को पता हो तो कमेंट में बता देना। ठीक है, अभी मेरे को कंफर्म नहीं बता रहा हूँ मैं। ठीक है, चलिए स्वर्ण का आणविक सूत्र क्या होता है? तो अभी मैंने बताया था सोने जो है एक सबसे नरम धातु है और इसका मैंने बताया था साइंटिफिक नेम ए यू होता है। आपसे अगर पूछ ले परमाणु क्रमांक उन्यासी हो जाएगा। ठीक है, चांदी का पूछ ले ए जी का सैंतालीस हो जाएगा। ये बुक क्वेश्चन है जो कि बार बार पूछे जाते हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। सौरमंडल की खोज किसने की थी? तो सौरमंडल की जो खोज है ये कॉपरनिकस ने की थी। चलिए अगला प्रश्न है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने ब्रह्म समाज की स्थापना किसकी सबसे बड़ी उपलब्धि थी? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार इससे क्वेश्चन पूछा गया। बताइए ब्रह्म समाज की स्थापना कब होती है? पहला क्वेश्चन तो ये बनता है, तो सन अट्ठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म समाज की स्थापना होती है। दूसरा क्वेश्चन बनता है किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने की थी। तीसरा क्वेश्चन बनता है कि जो ये बताइए सन अठारह सौ उनतीस में जो सती प्रथा का अंत हुआ था ये किसके द्वारा हुआ था? तो राजा राम मोहन राय भी थे उस समय। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अगली पुस्तक है दोस्तों, दो पुस्तक है the paradoxical पुस्तक है the paradoxical paradoxical prime minister के लेखक कौन है? तो दोस्तों जो पुस्तक है the paradoxical prime minister इसके लेखक हैं शशि थरूर। चलिए लोकतंत्र में सत्तारूढ़ दल किस के प्रति उत्तरदायी होता है? तो दोस्तों जो लोकतंत्र है उसमें सत्तारूढ़ जो है यानी कि जिसकी सत्ता है, वर्तमान में बी जे पी की सत्ता है, तो ये किसके प्रति उत्तरदायी है? तो दोस्तों ये लोगों यानी कि जनता के प्रति उत्तरदायी होता है। अगला है, पौधों में जल परिवहन का कार्य करता है। तो यानी कि जो पौधे, जैसे आपको मालूम होगा ये पौधा है कोई इस इस प्रकार से मान लीजिए, ठीक है, अभी ज़मीन में जुड़ा है, तो अभी मैंने आपको बताया था कि जो ये मिट्टी से कौन सा पोष सूक्ष्म पोषक तत्व ग्रहण करता है, वो होता है जिंक, ठीक है, मिट्टी से प्राप्त करता है। अब आपको देखिए जो यहाँ पर मिट्टी भी है, जल भी है, खनिज लवण भी है, तो जो पौधों में जल परिवहन का कार्य यानी यहाँ से जल लेके और जल ऊपर ऊपर तक पहुँचा, यहाँ तक पहुँचे, तो ये कार्य कौन करता है? तो ये करता है जाइलम। कौन करता है? जाइलम, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछ ले जल तो ये प्रवाहित करता है, खाना कौन प्रवाहित करता है? पूरे पूरे जो पौधे होते हैं उसमें खाना कौन बनाता है? तो वो बनाता है फ्लोएम, ठीक है, फ्लोएम, ठीक है। दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने बता दिया, ठीक है, कोई भी एग्जाम में दिख सकता है। अगला है, निम्न में से कौन सा डिजिटल लेन देन नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर चार ऑप्शन दे रखे थे, डिजिटल लेन देन नहीं है तो नगद लेन देन आंसर हो जाएगा। बाकी क्रेडिट कार्ड तो इसमें ऑनलाइन होता है, पेटीएम भी ऑनलाइन होता है, ए टी एम भी, ठीक है। चलिए, वैश्विक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय जिम्नास्ट कौन थी? तो दोस्तों वैश्विक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय जिम्नास्ट जो थी ये थी दीपा कर्माकर। अगला है, चुनाव आयोग के प्रमुख की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों जो चुनाव आयोग होता है हमारा, उसकी जो नियुक्ति है वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और इसके कार्यकाल की बात करें चुनाव आयोग के, तो ये होता है छः वर्ष या पैंसठ वर्ष, ठीक है, ध्यान रखिएगा दोनों में से कोई एक होता है। अगला है, निम्न में से कौन सी मिश्रित धातु नहीं है? चार ऑप्शन आपको दे रखे थे, तो जो टाँका हो जाएगा आपका मिश्रित धातु नहीं है। पीतल आपका मिश्रित धातु है जो कि किससे बनता है? तांबे और जस्ते से। चांदी मिश्र धातु है, कांसा भी मिश्र धातु है, टाँका आपका जो है मिश्र धातु नहीं है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, उन्नीस सौ अड़तालीस ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय राष्ट्रीय फील्ड हॉकी टीम का कप्तान कौन था? तो ये थे आपके किशन लाल, ठीक है, किशन लाल। तो ये फील्ड हॉकी जीत फील्ड हॉकी जो थी इसमें इन्होंने गोल्ड जीता था, ठीक है। भारत का लौह पुरुष किसे माना जाता है? तो जो भारत का लौह पुरुष है आयरन मैन ऑफ इंडिया, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है। इनकी सबसे ऊंची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है जो कि गुजरात के भरूच जिले केवड़िया सिटी में स्थित है। शंकर अंतर्राष्ट्रीय गुड़िया संग्रहालय कहाँ स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बताइए। शंकर अंतर्राष्ट्रीय गुड़िया संग्रहालय ये नई दिल्ली में स्थित है। हिमालय की बाहरी श्रृंखला कौन सी है? तो दोस्तों हिमालय पर्वत जो है ये बहुत बड़ा पर्वत है, सबसे बड़ा पर्वत है, इसे बलित पर्वत के नाम से जानते हैं, ठीक है, ध्यान रखिए बलित पर्वत। इसकी बाहरी श्रृंखला कौन सी है? तो ये है शिवालिक श्रृंखला। कौन सी है? शिवालिक। चलिए अगला है, दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों जो आपका सियाचिन ग्लेशियर है ये भारत का या दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र है, ठीक है। यहाँ पर जो हमारे जवान हैं वो तैनात होते हैं, जो कि माइनस लगभग शायद ट्वेंटी सत्तर डिग्री तक, माइनस सत्तर तो नहीं ट्वेंटी सेवन तक मैंने सुना है कि इतना जो माइनस में तापमान वहाँ पर चला जाता है, ठीक है। चलिए रबी फसलों की बुवाई कब की जाती है? अभी हमने पढ़ा था खरीफ फसलों की बुवाई कब की जाती है, तो ये की जाती है वर्षा के मौसम में, लगभग आप मान सकते हैं वो जुलाई और सितंबर के, ठीक है। रबी फसलों की बुवाई कब की जाती है? तो ये अक्टूबर नवंबर में की जाती है, यानी कि ठंड के मौसम में, ठीक है। चलिए अगला है, ड्यूश शब्द का संबंध किस खेल से है? तो दो दोस्तों जो ड्यूश शब्द है ये लॉन टेनिस से संबंधित है। किससे? Lawn tennis. पहले स्तनपायी क्लोन भेड़ का नाम क्या है? तो मैंने बताया था क्लोन का मतलब क्या होता है, किसी एक व्यक्ति की ठीक वैसी ही कॉपी बना देना। तो पहले स्तनपायी क्लोन भेड़ का नाम है डॉली, ठीक है। चलिए, जो इसे आर्टिफिशियली बनाया गया था। युद्ध के दौरान वीरता के विशिष्ट कार्य प्रदर्शित करने के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च जो सैन्य सम्मान है कौन सा है? यानी कि युद्ध के दौरान अगर आप वीरता दिखाते हैं तो उसके लिए एक जो आपको चक्र है या सम्मान है वो दिया जाता है, तो उसको हम बोलते हैं परमवीर चक्र, जो कि सबसे ऊंचा पद है, ठीक है। चलिए, भारतीय जनता पार्टी बी जे पी के उत्पत्ति डैश के द्वारा स्थापित भारतीय जनसंघ में निहित है। तो दोस्तों भारतीय जनता पार्टी की जो स्थापना है ये किसके द्वारा इसकी then है? तो इसकी जो then है ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी की देन है, जिन्होंने सन उन्नीस सौ इक्यावन में जनसंघ की स्थापना की थी। बाद में उन्नीस सौ अस्सी में ये चल के बी जे पी यानी कि भारतीय जनता पार्टी बना, ठीक है। चलिए अगला है, वह एकमात्र पाकिस्तानी नागरिक कौन था जिसे भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों एकमात्र पाकिस्तानी जो नागरिक था वो थे खान अब्दुल गब्बार खान, जिन्होंने भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, ठीक है। चलिए, स्वतंत्रता के बाद भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन बने थे? तो जैसे हमारा भारत आज़ाद हुआ था तो उसके बाद पहले उप प्रधानमंत्री कौन बने थे? तो ये थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। इन्हें भारत का लौह पुरुष कहा जाता है। कौन सी धातु ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है? तो ये होती है चांदी। चांदी का रासायनिक नाम ए जी और इसका परमाणु क्रमांक सैंतालीस, कितना? सैंतालीस, ठीक है। चलिए अगला है, मस्तिष्क डैश का डैश तंत्र का एक हिस्सा है। तो जो आपका मस्तिष्क है ये किस तंत्र का हिस्सा है? तो ये तंत्रिका तंत्र यानी कि जो नर्वस सिस्टम होता है उसका हिस्सा होता है। डैश नदी एक प्राकृतिक जल स्रोत है जो रेगिस्तान में एक झील के अंदर बहती है। तो दोस्तों जो एक नदी एकमात्र प्राकृतिक जल स्रोत जो रेगिस्तान में एक झील के अंदर बहती है उसका नाम है लूनी नदी। क्या नाम है? लूनी नदी। अगला है, साईखोम मीराबाई चानू को सन दो हज़ार अठारह में डैश के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। तो जो मीराबाई चानू है ये भारोत्तोलन से संबंधित है। अभी हाल ही में ओलंपिक जो हमारे दो हज़ार इक्कीस में हुए उसमें उन्होंने सिल्वर मेडल जीता है, ठीक है, सिल्वर मेडल। मणिपुर से बिलोंग करती है, भारोत्तोलन से संबंधित है, वेट लिफ्टिंग। अगला है, गरबा एक लोक नृत्य है जिसकी उत्पत्ति डैश में हुई। तो सबको मालूम है गरबा जो है गुजरात में होता है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री पी एम जे वाई का पूर्ण रूप क्या है, ये पूछा गया था। तो इसका पूर्ण रूप है प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना। अगला है, सत्रह सौ तिरानवे में जमींदारी प्रणाली किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो ये लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा की गई थी सत्रह सौ तिरानवे में जमींदारी प्रणाली, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, डैश को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। तो दोस्तों जो आपका माइटोकॉन्ड्रिया होता है इसको कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। उत्तर भारत उत्तर भारत के मैदानों की दलदली पट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे हम तराई के नाम से जानते हैं। भारत में हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो दोस्तों जो भारत है हमारा, इसमें हिमालय की सबसे ऊंची जो पर्वत चोटी है ये है आपकी कंचनजंगा, ठीक है। ये भारत के क्षेत्र में सबसे ऊंची चोटी है। अगर ओवरऑल देखें तो आपकी हो जाएगी माउंट एवरेस्ट। कौन सी हो जाएगी? माउंट एवरेस्ट। इसकी जो लंबाई है अट्ठासी अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स है। कितनी? अट्ठासी अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स। भारत के अधिकार क्षेत्र में है कंचनजंगा, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी शास्त्रीय नृत्य की एक शैली नहीं है? यानी कि जो हमारे शास्त्रीय नृत्य हैं, टोटल आठ नृत्य हैं, उनमें से कौन सा एक इसमें नहीं है? तो ओडिसी शास्त्रीय नृत्य है, कथक शास्त्रीय नृत्य, कथकली भी। कथकली मैंने बताया केरल में होता है, ठीक है। कथक उत्तर भारत या उत्तर प्रदेश आप लिख सकते हैं। उड़ीसा ओडिसी उड़ीसा में होता है। तमिलनाडु आपका, तमिलनाडु में कौन सा होता है? भरतनाट्यम होता है, ठीक है, भरतनाट्यम, ठीक है। इसी तरीके से असम में सत्रिय होता है, मणिपुर में मणिपुरी होता है, कर्नाटक में आपका यक्षगान होता है, तो सॉरी आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी होता है। और जो शास्त्रीय नृत्य नहीं है वो कौन सा है? कालबेलिया हो जाएगा। ये राजस्थान का एक लोक नृत्य, कहाँ का होता है? ये राजस्थान का, ठीक है। चलिए चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है? तो दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र एक और एक एकमात्र है, वो है भारत, ठीक है। मनुष्यों में ऑक्सीजन परिवहन के लिए उत्तरदायी कौन होता है? यानी कि जो हमारी बॉडी में जो ऑक्सीजन का फ्लो होता है वो किसके द्वारा होता है? तो ये होता है हीमोग्लोबिन के द्वारा, ठीक है। आर बी सी जो होती है वो इसका परिवहन करती हैं। अगला है, हिमालय के ऊंची ऊंची पर्वतमालाओं में घास के विशाल मैदान को क्या कहलाते हैं? तो जो हिमालय की ऊंची ऊंची पर्वतमाला है उसमें इससे जो घास के विशाल मैदान उनको हम बग्याल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बग्याल। केरल में फसल कटाई के पर कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो केरल में फसल कटाई पर कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ओणम। कौन सा मनाया जाता है? ओणम। एक और होता है पोंगल। पोंगल भी फसल कटाई का त्यौहार है जिसे हम तमिलनाडु पर मनाते हैं। कहाँ? तमिलनाडु, ठीक है। ओणम केरल में। अगला है, भारतीय कवि, गीतकार और फिल्म निर्देशक संपूर्ण सिंह कालरा का उपकार उपनाम क्या है? तो इन्हें हम गुलजार के नाम से जानते हैं। चलिए, राष्ट्रीय युवा दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय युवा दिवस हर साल बारह जनवरी को मनाया जाता है, जो हमारे स्वामी विवेकानंद जी हैं उनकी जन्मतिथि पर। प्राक्कलन समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो दोस्तों जो प्राक्कलन समिति है इसमें कुल तीस सदस्य होते हैं जो कि पूरे के पूरे लोकसभा से होते हैं। वर्णांधता से संबंधित रोग कौन से हैं? तो दोस्तों जो वर्णांधता है ये एक बीमारी है जो कि आपका आनुवांशिक बीमारी है। कैसी? आनुवांशिक, जेनेटिक डिसीज है, ठीक है। तो इसमें जो आपको क्या होता है, इसमें कलर को पहचानने में आपको दिक्कत होती है। तो आपसे ये पूछा जाता है बताइए कौन से कलर को पहचानने में दिक्कत होती है, तो कौन सा हो जाएगा? लाल और हरा, ठीक है। दो कलर का आप पहचान नहीं पाते। अगला है, सुंदरबन या मैंग्रोव डेल्टाई वन कहाँ पाए जाते हैं? तो दोस्तों सुंदरबन या मैंग्रोव जो डेल्टाई वन है ये पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं, जो आपका गंगा और ब्रह्मपुत्र गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी का जो डेल्टा बनता है ना वहाँ पर।
अगला प्रश्न है, मनसबदारी प्रथा का भारत में सबसे पहले जो प्रयोग है ये किसने किया था? तो ये दोस्तों ये किया था अकबर ने। किसने किया था? अकबर ने मनसबदारी प्रथा लाई गई थी। चलिए अगला है, पाकिस्तान के साथ उन्नीस सौ पैंसठ में युद्ध के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो दोस्तों जब पाकिस्तान के साथ भारत का उन्नीस सौ पैंसठ में युद्ध हुआ युद्ध हुआ था उस समय भारत के राष्ट्रपति एस राधाकृष्णन थे। कौन थे? एस राधाकृष्णन। अगला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट अगला, छत्तीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर के द्वारा कौन सा राज्य भारत का बाईसवां राज्य बना था? तो दोस्तों आपसे पूछा जाता बताइए कि छत्तीसवां संविधान संशोधन कब हुआ उन्नीस सौ पचहत्तर में, इसके द्वारा किस भारतीय राज्य को बाईसवां दर्जा दिया गया? तो ये था सिक्किम। ठीक है, तो तीनों चारों क्वेश्चन को, ये तीनों फैक्ट आपको याद रखना है, किसी से भी घुमा फिरा के वो क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, चलिए, गुलाम राजवंश का संस्थापक कौन था जो मोहम्मद गौरी का गुलाम था? तो दोस्तों गुलाम राजवंश का जो संस्थापक था ये कुतुबुद्दीन ऐबक था, जो कि मोहम्मद गौरी का एक गुलाम था। चलिए, राग भैरवी का गायन किस समय सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है? तो राग भैरवी का जो गायन है ये सुबह के समय सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है। अगला है, ध्वनि को किस इकाई के माध्यम से मापा जाता है? तो दोस्तों जो आपकी ध्वनि है इसको डेसिबल में मापते हैं, डेसिबल इसकी यूनिट होती है। ठीक है, परम शून्य ताप का मान कितना होता है, यानी कि जो मिनिमम न्यूनतम जो संभव तापमान है वो कितना हो सकता है, मिनिमम कितना घटा सकते हो आप? तो ये होता है माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह डिग्री सेल्सियस। यहाँ पर आपको हो सकता है माइनस दो सौ तिहत्तर अकेला मिले। ठीक है, मैंने एग्जैक्ट वैल्यू दे दी आपको, सेल्सियस में होता है, ध्यान रखिएगा। अगला है, जौनपुर शहर जो कि उत्तर प्रदेश है, इसको किस शासक ने बसाया था? तो दोस्तों जौनपुर शहर जो उत्तर प्रदेश में स्थित है इसको फिरोज शाह तुगलक ने बसाया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हड़प्पा कालीन स्थल जिसका नाम धौलावीरा है, जिसे हाल ही में चालीसवीं विश्व धरोहर घोषित किया गया है, यह किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये गुजरात में स्थित है। ठीक है, वैसे आपसे खाली ये क्वेश्चन पूछा गया था, मैंने इसमें ये लाइन ऐड कर दी क्योंकि अभी हाल ही में भारत की चालीसवीं और नवीनतम जो धरो विश्व धरोहर घोषित की गई थी गुजरात में स्थित है धौलावीरा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, बडागा जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? तो बडागा जो जनजाति है तमिलनाडु में नीलगिरी की पहाड़ियों में पाई जाती है। अगला है, हैजा कॉलेरा रोग किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो आपका हैजा यानी कि जो कॉलेरा होता है ये जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया के द्वारा उत्पन्न होता है। साइलेंट वैली परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों जो साइलेंट वैली परियोजना है ये केरल राज्य से संबंधित है। दोस्तों अगर आपको जीवाणु वायरस वायरस और जो आपका बैक्टीरिया होता है इससे रिलेटेड ट्रिक चाहिए तो चैनल पर अवेलेबल है, आप जाएंगे तो जीके की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें मैंने दोनों वीडियो बना रखे हैं ट्रिक वाइज। ठीक है, तो आप वो देख लेंगे तो आपको हमेशा के लिए वो चीज़ें याद हो जाएंगी। ठीक है, चलिए, और ये मैंने बता दिया कि मैं अगर एसएससी से एमटीएस से रिलेटेड कोई भी वीडियो डालता हूँ तो उसके लिए प्लेलिस्ट बना रखी है Ssc mts havaldar, उसमें आपको पूरी वीडियो मिलेंगी, तो उसको आप फॉलो कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, कौन सी अधातु, ध्यान रखिए अधातु की बात हो रही है, कौन सी अधातु साधारण ताप पर यानी कि जो कमरे के ताप पर द्रव यानी कि लिक्विड के रूप में पाई जाती है, तो वो होती है आपकी ब्रोमीन। ब्रोमीन एक ऐसी अधातु है जो कि द्रव की अवस्था में पाई जाती है साधारण ताप पर। और ब्रोमीन का अगर आपसे परमाणु क्रमांक पूछ ले तो वो होता है आपका पैंतीस, ठीक है, क्या होता है पैंतीस। वहीं आपसे पूछ ले कि बताइए कौन सी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है, तो वो हो जाएगा पारा, ठीक है। धातु पूछे पारा, अधातु पूछे ब्रोमीन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, सूर्य से पृथ्वी तक जो गर्मी है ये किस माध्यम के द्वारा आती है? तो दोस्तों जो सूर्य है आपका सन है, इससे जो विकिरण आते हैं, जो पृथ्वी है इस पर किसके माध्यम से आते हैं, तो ये विकिरण के माध्यम से आते हैं, किसके? विकिरण विधि के द्वारा। चलिए अगला है, भारत में स्थित प्रथम मकबरा किस शासक का है? तो दोस्तों भारत में स्थित जो प्रथम मकबरा है ये नासिरुद्दीन महमूद का मकबरा है। नागालैंड की राजकीय भाषा क्या है? तो दोस्तों जो नागालैंड राज्य है इसकी राजकीय भाषा जो है अंग्रेजी हो जाएगी। कैपिटल आपसे पूछे तो क्या हो जाएगी? कोहिमा। कैपिटल क्या हो जाएगी? कोहिमा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, लाल सीसा को आम बोलचाल की भाषा में किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों जो आपका सिंदूर होता है इसे आम बोलचाल की भाषा में लाल सीसा बोलते हैं। राजस्थान में स्थित मकराना, ध्यान रखिए मकराना किस उत्पाद के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ये संगमरमर के लिए उस प्रसिद्ध है मकराना, जो कि कहाँ स्थित है? राजस्थान में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, भारत को ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक कब और कहाँ मिला था? तो दोस्तों जो हमारा भारत है इसको ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक उन्नीस सौ अट्ठाईस में मिला था, एम्स्टर्डम में मिला था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, लाहोत्से पर्वत शिखर किस देश में स्थित है? तो दोस्तों जो लाहोत्से पर्वत शिखर है ये नेपाल में स्थित हो जाएगा। तीस्ता किस नदी की सहायक नदी है? तो दोस्तों जो तीस्ता नदी है ये आपकी ब्रह्मपुत्र जो नदी है इसकी सहायक नदी है, ठीक है, किसकी? ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है तीस्ता। चलिए अगला है, मेरी इक्यावन कविताएं का जो संकलन है ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो दोस्तों जी अटल बिहारी वाजपेयी जी जो हैं इनके द्वारा जो है मेरी इक्यावन कविताएं का जो संकलन है ये ये लिखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने पूरे दो सौ प्रश्न कर लिए। इसकी पीडीएफ मैंने बताया था आपको कि टेलीग्राम पर मिल सकती है, the exam helper, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। और चैनल पर नए सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबा दीजिएगा और ये प्लेलिस्ट जरूर फॉलो कर लेना, सारी वीडियो इसी के अंदर मिलेंगी, ठीक है। और ये वीडियो देख लेना स्ट्रेटजी वाला, ठीक है, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा किस तरीके से पढ़ना है। और मॉडल पेपर आ, आ जाएगा, आज पहला आएगा तो उसको भी देखना ना भूलिएगा, ठीक है। और ये तो आने वाला है ना जो प्रीवियस ईयर के प्रश्न है टॉपिक वाइज वो भी, तो उसके लिए सिंपली चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, वीडियो अच्छा लगा हो शेयर कर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।